हेलो एवरीवन, welcome. आज की इस क्लास में हम कुछ इंपॉर्टेंट डेली यूज़ होने वाले english के वर्ड्स को करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. आज का हमारा पहला word है पक्षपात, यानी कि दो तरह का व्यवहार करना, उसे english में कहेंगे फेवरेटिज्म। फेवरेटिज्म। नेक्स्ट word है श्रम, प्रयास या परिश्रम, उसे english में कहेंगे एक्सर्शन। एक्सर्शन। नेक्स्ट word है नोटों की गड्डी। नोटों की गड्डी को english में कहेंगे wad of cash. Wad of cash. Next word है जिगरी दोस्त। जिगरी दोस्त को english में कहेंगे बॉसम फ्रेंड। Bosom friend. तो अगला word है ज़रूरत। ज़रूरत means urgency. Urgency. Next word है दहेज, जो शादी में दिया जाता है, तो दहेज को english में कहेंगे डाउरी। डाउरी। नेक्स्ट word है अस्थायी या अल्पकालिक, थोड़े समय के लिए, उसे english में कहेंगे टेम्पररी। टेम्पररी। नेक्स्ट word है बराबर से या साथ साथ, को english में कहेंगे अलोंग। अलोंग। नेक्स्ट word है योग्य होना या लायक होना, उसे english में कहेंगे डिजर्व। डिजर्व। नेक्स्ट word है बिजली की कटौतियाँ, को english में कहेंगे पावर कट्स। पावर कट्स। हमारा नेक्स्ट word है चुगलखोर। कोई कोई इंसान बहुत चुगली करता है, उसे हम लोग चुगलखोर बोलते हैं, उसे english में कहेंगे टैटलर, या उसे english में कहेंगे बैक बाइटर। टैटलर या बैक बाइटर। नेक्स्ट word है आनंद से भरपूर। आनंद से भरपूर को english में कहेंगे bed of roses. Bed of roses. Next word है दृढ़ या अटल, मतलब अपने बात पे टिके रहना, उसे english में कहेंगे टेनेशियस। टेनेशियस। नेक्स्ट word है साफ साफ या जाहिर, उसे english में कहेंगे ऑब्वियसली। ऑब्वियसली। नेक्स्ट word है बांधना। बांधना को english में कहेंगे टाई। टाई मीन्स बांधना। नेक्स्ट word है किसी तरह से या जैसे तैसे। जैसे हम किसी सेंटेंस में बोलते हैं किसी तरह से या जैसे तैसे, तो उसे english में कहेंगे समहाउ। समहाउ। नेक्स्ट word है थोड़ा सा या कुछ। जैसे हम लोग को कुछ मांगना होता है तो हम लोग बोलते हैं थोड़ा सा दो या फिर कुछ दो, उसे english में कहेंगे समवॉट। समवॉट। नेक्स्ट है खराब कर देना या उस चीज़ को बिगाड़ देना, उसे english में कहेंगे स्पॉइल। स्पॉइल। नेक्स्ट word है मुश्किल या कठिन, उसे english में कहेंगे हार्ड। हार्ड। नेक्स्ट word है इस वक्त। किसी को कहना होता है इस वक्त मैं ये काम करूंगा, तो इस वक्त को english में कहेंगे at this moment. At this moment. Next word है रोकना या किसी चीज़ के लिए मना करना, उसे english में कहेंगे फॉरबिड। फॉरबिड।
नेक्स्ट word है उचित या सही, उसे इंग्लिश में कहेंगे प्रॉपर। प्रॉपर। नेक्स्ट word है चुपके से सुनना। किसी की बातें को चुपके से सुनना। चुपके से सुनना को इंग्लिश में कहेंगे over hear. Over hear. Next word है भव्य या शानदार। भव्य या शानदार को इंग्लिश में कहेंगे मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट। नेक्स्ट है बदमिजाज या चिड़चिड़ा। कोई कोई पर्सन बहुत चिड़चिड़ा होता है, उसे इंग्लिश में कहेंगे ग्रम्पी। ग्रम्पी। नेक्स्ट word है सुधारना या किसी चीज़ को सही करना, उसे इंग्लिश में कहेंगे रेक्टिफाई। रेक्टिफाई। नेक्स्ट word है मोटा या मोटी। किसी पर्सन के लिए यूज़ करते हैं मोटा या मोटी, उसे इंग्लिश में कहेंगे full figured. Full figure. Next word है पानी फेर देना। किसी भी काम में पानी फेर देना या बर्बाद कर देना को इंग्लिश में कहेंगे सैटर। सैटर। तो हमारा नेक्स्ट word है जमा करना या चंदा इकट्ठा करना, उसे इंग्लिश में कहेंगे कलेक्ट। कलेक्ट। नेक्स्ट word है आज्ञा मांगना। किसी भी चीज़ को करने से पहले उसकी आज्ञा मांगना। आज्ञा मांगना को इंग्लिश में कहेंगे ask permission. Ask permission. Next word है मुसीबत को बुलाना। मुसीबत को बुलाना को इंग्लिश में कहेंगे ask for trouble. Ask for trouble. Next word है जिंदा दिल या जोशपूर्ण, उसे इंग्लिश में कहेंगे विवेशियस। विवेशियस। नेक्स्ट word है अजीब सा। अजीब सा को इंग्लिश में कहेंगे ऑड। ऑड। नेक्स्ट word है मजे करना या टेंशन नहीं लेना, उसे इंग्लिश में कहेंगे chill out. Chill out. Next word है किसी से छुटकारा पाना। किसी से छुटकारा पाना को इंग्लिश में कहेंगे get rid of. Get rid of. Next है एकदम सही। एकदम सही को इंग्लिश में कहेंगे प्रिसाइज। प्रिसाइज। नेक्स्ट word है ध्यान देना। किसी की बात पर ध्यान देना, तो ध्यान देना को इंग्लिश में कहेंगे अटेंशन। अटेंशन। नेक्स्ट word है हानिकारक। हानिकारक को इंग्लिश में कहेंगे डेट्रीमेंटल। डेट्रीमेंटल। ऐसे हम लोग हानिकारक का सिंपल यूज़ करते हैं हार्मफुल, लेकिन ये यूनिक word है, इसे हम लोग डेट्रीमेंटल भी कह सकते हैं। नेक्स्ट word है बहुत ज़्यादा थका हुआ या सुस्त को इंग्लिश में कहेंगे lethargic. Lethargic. I hope this video helpful. अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe to my channel. Thank you for watching.